हेलो एवरीवन, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है कि हमें एक Numerical गिवन है और हमें एक डायग्राम गिवन है। तो Numerical को रीड आउट करते हैं। The turning moment diagram for a petrol engine is drawn to a vertical scale of 1 mm is equal to 500 mm। मतलब वर्टिकल स्केल पे जो हमें 1 mm का मीनिंग होगा वो कितना होगा, 500 newton metre. And the horizontal scale of 1 mm is equal to 3 degree. ठीक है, तो हॉरिजॉन्टल स्केल पे जो 1 mm का मीनिंग होगा वो होगा आपका 3 डिग्री। तो हमें एक ये डायग्राम गिवन है, ये क्या Turning Moment Diagram है, टॉर्क एंड थीटा, जो आपका टर्निंग मोमेंट है और जो आपका क्रैंक एंगल है उसके बीच में हमें एक डायग्राम गिवन है। क्लियर। अब इसमें क्या लिखा हुआ है कि 1 mm का मतलब 500 mm है, 500 न्यूटन मीटर है वर्टिकल स्केल पे, और हॉरिजॉन्टल पे क्या है, 3 डिग्री के बराबर है। ये मैंने इस तरीके से शो कर दिया ताकि हम इसकी कैलकुलेशंस करेंगे तो ईजी रहेगा। नेक्स्ट हमें क्या गिवन है, the turning moment diagram repeats itself after every half revolution of the crankshaft. मतलब Turning Moment Diagram क्या करेगा, अपने आप को रिपीट करेगा every half revolution of the crankshaft. And the areas above and below the mean torque line, ये कौन सी लाइन होती है, मीन टॉर्क लाइन, जो कि ब्लू पेन से बना रखी है मैंने, ये मीन टॉर्क लाइन है। इसके ऊपर और नीचे की तरफ हमें एरियाज गिवन है और जिसकी वैल्यूज हमें गिवन है 260, 580, 80, 380, 870 एंड 250। जो इस मीन टॉर्क लाइन के नीचे की तरफ एरियाज है वो नेगेटिव में है और जो ऊपर की तरफ है वो पॉजिटिव में गिवन है। Clear. And the rotating parts have a mass of 55 K G, मतलब हमें मास की वैल्यू गिवन है जो कि कितना है, हमें एम की वैल्यू गिवन है 55 के जी। ये गिवन डेटा लिख रही हूँ मैं यहाँ पे। एंड हमें क्या दिया हुआ है, radius of gyration of 2.1 metre, मतलब कि हमें स्मॉल के की वैल्यू दे रखी है 2.1 metre. If the engine speed is 1600 RPM, engine की स्पीड हमें कितनी दे रखी है, 1600 आरपीएम हमें गिवन है। Clear. Determine the coefficient of fluctuation of speed, हमसे क्या पूछा है, हमसे सी एस की वैल्यू पूछी है। आई होप ये क्वेश्चन हमें समझ में आ गया अच्छी तरीके से कि हमें क्या दिया है और हमें क्या निकालना है। ठीक है, अब हम आगे की तरफ मूव ऑन करते हैं। जस्ट हमें यहाँ पर क्या दिया है, 260 एम एम स्क्वायर, मतलब कि इस एम एम स्क्वायर का मीनिंग क्या होगा, एक एम एम का मतलब होगा 500 और एक एम एम का मतलब होगा 3 डिग्री। तो इसको हम कन्वर्ट करना देख लेते हैं कि किस तरीके से हम उसको कन्वर्ट करते हैं। हम उसको इस तरीके से कन्वर्ट करेंगे जैसे कि 260, ठीक है, मल्टीप्लाई बाई क्या होगा 500 एंड 3, अब थ्री क्या है यहाँ पर, डिग्री के अंदर है, हमें उसे रेडियन में कन्वर्ट करना होगा तो मैं पाई बाई वन एटी से उसको मल्टीप्लाई कर दूंगी। तो मतलब two sixty M M square का मीनिंग क्या है मेरे पास, ये उसका मीनिंग है। क्लियर? तो मतलब कि एक एम एम स्क्वायर की जगह मैं क्या लिखूंगी, इस वैल्यू को मैं यहाँ पे लिखूंगी five hundred multiply by three multiply by pi by one eighty. तो ये सिर्फ मैंने समझाने के पर्पज़ से यहाँ पर लिखा है कि उसका मीनिंग किस तरीके से हमें जो स्केल गिवन है उससे हम कैलकुलेट करेंगे। क्लियर? अब इसके बाद हम आगे चलते हैं कि हमें निकालना क्या है, सी एस हमें निकालना है। सी एस की वैल्यू अगर हमें निकालनी है तो हमें पता है फॉर्मूला क्या होता है। फॉर्मूला क्या होता है आपका, delta E is equal to I omega square C S. ये हमारे पास फॉर्मूला होता है। हमें क्या करना है, सी एस की वैल्यू निकालनी है। तो सी एस की वैल्यू निकालने के लिए क्या फॉर्मूला बन जाएगा, C S is equal to delta E divided by I omega square, यही फॉर्मूला बन जाएगा। इससे हमें सी एस की वैल्यू निकल जाएगी। और ओमेगा की जगह फर्दर हम सिंप्लीफाई करें तो हम क्या लिख सकते हैं, delta E upon M K square omega square. C S का ये फॉर्मूला बन रहा है। इसे मैंने इक्वेशन नंबर वन दे दिया क्योंकि जब मुझे वैल्यूज़ मिल जाएगी तो मैं इसी इक्वेशन में वैल्यूज़ को क्या करूँगी, पुट कर दूंगी। क्लियर? अब हमें बात आती है कि हमारे पास में डेल्टा ई होना चाहिए, एम हमें गिवन है, के हमें गिवन है, ओमेगा हम निकाल देंगे क्योंकि हमारे पास में आरपीएम गिवन है। क्लियर? पर हमारे पास में डेल्टा ई गिवन नहीं है तो डेल्टा ई हमें निकालना है। वो हम मैक्सिमम फ्लक्चुएशन इन एनर्जी कैसे निकालेंगे वो हम देख लेते हैं। जस्ट मैं एज्यूम करती हूँ जो पॉइंट ए है उस पर जो मेरे पास में एनर्जी की वैल्यू है उसको मैंने एज्यूम कर लिया है कि उस पर एनर्जी की वैल्यू कितनी है, ई है, कैपिटल ई मैं उसको एज्यूम कर लेती हूँ कि उसमें ई है। मैं यहाँ पे मेंशन भी कर देती हूँ, let energy at point A is equal to E. अगर पॉइंट ए पे एनर्जी की वैल्यू ई है तो पॉइंट बी पे क्या हो जाएगा, जो ए पे है प्लस ये two sixty M M square, ठीक है। तो उसको मैं एड ऑन करते जाऊंगी। तो इसी तरीके से मुझे ए पे निकाल लिया है, इसी तरीके से मुझे बी पे निकालना है, तो मैं क्या करूंगी, बी, ठीक है, ई प्लस टू सिक्सटी। इसी तरीके से मुझे सी पॉइंट पे निकालना है, तो सी पॉइंट पे क्या होगा, जितना बी तक निकला है वो प्लस ये फाइव एट्टी को मैं और ऐड करूंगी। लेकिन यहाँ पर बात ध्यान देने की ये है कि इस मीन टॉर्क लाइन के जो नीचे की तरफ है वो नेगेटिव है और ऊपर की तरफ क्या है, पॉजिटिव है। तो फाइव एट्टी को मैं यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करूँगी, माइनस करूँगी। क्लियर? तो जो पॉइंट बी पे वैल्यू थी E plus two sixty as it is लिखा है, माइनस फाइव एट्टी मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिया है। सिमिलरली अगर पॉइंट डी पे बात करें तो क्या होगा, जितना वैल्यू सी पर है उतना और प्लस एटी मुझे वहाँ पर कर देना है क्योंकि ये एटी और वहाँ पर ऐड हो जाएगा। तो वही चीज़ मैं यहाँ पे कर रही हूँ, E plus two sixty minus five eighty plus eighty. Clear. अब ई पॉइंट पे बात करें तो ई पॉइंट पे क्या हो जाएगा, जितना डी पे है उतना माइनस थ्री एट्टी। क्लियर। तो जितना डी पर है मैं उतना एज इट इज़ यहाँ पे लिख रही हूँ, minus five eighty plus eighty, ये तो क्या था, डी पर था। अब कितना और माइनस करना है, थ्री एट्टी माइनस करना है, तो माइनस थ्री एट्टी यहाँ पर मुझे लिख देना है। क्लियर। सेम तरीके से करना है एफ पॉइंट पर। नाउ एफ पॉइंट पर क्या हो जाएगा, एफ पॉइंट पर अगर मुझे निकालना है तो जो ई पॉइंट पर आया है वो प्लस ई पॉइंट पर क्या आया है, E plus two sixty minus five eighty plus eighty minus three eighty, ये जो आया है इसमें मुझे क्या करना है, प्लस एट सेवेंटी और ऐड कर देना है। ठीक है, तो ये वैल्यू मेरे पास निकल कर आएगी। जब मैं इसको सॉल्व करती हूँ तो मेरे पास में क्या आएगा, ई प्लस टू फिफ्टी। ओके, इसी तरीके से मुझे अब मुझे क्या करना है, जी पॉइंट पर निकालना है। तो जी पॉइंट के लिए क्या होगा, जो वैल्यू एफ पर निकल कर आई है एफ माइनस मुझे क्या कर देना है, टू फिफ्टी। तो जब ये आप कर दोगे तो क्या वैल्यूज़ आपके पास में आ जाएगी जो कि आपकी पॉइंट ई पर थी। ठीक है, एफ पॉइंट पर क्या है, ये वैल्यू है आपकी ई प्लस टू फिफ्टी, तो E plus two fifty minus two fifty कर दोगे तो टू फिफ्टी से टू फिफ्टी क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो आपके पास में जो वैल्यू बची है वो क्या बची है, ई। क्लियर। अब सबसे पहले देखिए कि बी पॉइंट पे मतलब कहाँ पर मैक्सिमम वैल्यू आ रही है इन सारे पॉइंट्स में और कहाँ पर मिनिमम वैल्यू आ रही है एनर्जी की। तो अगर मैं देखूँ कि ई के साथ में सबसे प्लस में क्या हो रहा है, टू सिक्सटी हो रहा है। इसको अगर मैं सॉल्व करूँ, सबको मैं सॉल्व करके देख लेती हूँ कि कितना कितना वैल्यू आ रहा है। इसको अगर मैं करूँ E two sixty minus five eighty, मतलब कि माइनस के कितने बच रहे हैं, थ्री ट्वेंटी। इसी कर इसको सॉल्व करें तो क्या बचेगा, ई माइनस टू फोर्टी। इसको सॉल्व करूँगी तो क्या आएगा, ई माइनस सिक्स ट्वेंटी। इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, ई प्लस टू फिफ्टी। ठीक है, अब देखा जाए यहाँ पर तो सबसे मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है, ये वाली वैल्यू सबसे मैक्सिमम है। और अगर देखा जाए क्योंकि ई में से सबसे ज़्यादा अमाउंट माइनस यहाँ पर हो रहा है तो ये वैल्यू क्या होगी, सबसे मिनिमम होगी। तो हम यहाँ से डेल्टा ई इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। डेल्टा ई की वैल्यू क्या होती है, E max minus E minimum होती है। मैं यहाँ पर लिख भी देती हूँ, यहाँ पर E max minus E minimum, मतलब कि जो फ्लक्चुएशन निकालना है वो क्या होगा, इन दोनों का डिफरेंस होगा। तो डिफरेंस इजीली हम कैलकुलेट कर सकते हैं किस तरीके से, E plus two sixty minus this amount. तो इसको ब्रैकेट में लिख देती हूँ क्योंकि माइनस ऑलरेडी बाहर लगा हुआ है। ई माइनस सिक्स ट्वेंटी इस तरीके से लिख दो। तो क्या निकल के इसको सॉल्व करेंगे तो क्या निकल के आ रहा है, ई से ई कैंसिल आउट हो जाएगा। मैं एक बार दिखाई देती हूँ, two sixty minus E plus six twenty, क्योंकि माइनस था ब्रैकेट के बाद साइड चेंज हो गया, ई से ई क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो कितना निकल के आ रहा है मेरे पास में, इसको सॉल्व करेंगे तो eight eighty M M square. Clear. अब मैंने जैसे कि बताया था कि एम एम स्क्वायर को किस तरीके से हम चेंज करते हैं, ये यहाँ पर मैंने बताया है, तो इसी तरीके से हम उसको चेंज करेंगे। मतलब eight eighty M M square का मीनिंग क्या हो जाएगा, eight eighty multiply by five hundred multiply by three multiply by pi by one eighty. Clear. ये वही कॉन्सेप्ट है जो मैंने आपको यहाँ पे बताया था, इसी तरीके से मैंने, मैंने उसको चेंज कर लिया है। तो जब मैं इसको सॉल्व करती हूँ तो मेरे पास में इसको सॉल्व करने के बाद में क्या आएगा, इसको सॉल्व करने के बाद में आएगा मेरे पास में two three zero three eight. Clear. ये मेरे पास में आई है डेल्टा ई की वैल्यू। अब डेल्टा ई की वैल्यू मेरे पास आ गई है। अब इक्वेशन वन में जो भी मुझे रिक्वायरमेंट थी वो सब कुछ मेरे पास में है। डेल्टा ई कैलकुलेट कर लिया है, एम मुझे गिवन है, के मुझे गिवन है, ओमेगा किस तरीके से निकल जाएगा, two pi N upon sixty से मैं निकाल लूँगी। तो सीधा मैं डायरेक्ट इस फॉर्मूले में पुट करके उसको सॉल्व कर लूँगी, तो मेरे पास में जो coefficient of fluctuation of speed है वो निकल के आ जाएगा। तो इसको सॉल्व करते हैं आगे, क्या निकल के आएगा, डेल्टा ई से हमें सी एस निकालना है ना पहले, सी एस डेल्टा ई कितना निकल के आया है, two three zero three eight divided by M K square omega square. M की वैल्यू कितनी है, फिफ्टी फाइव, यहाँ पर गिवन थी हमें ऑलरेडी गिवन डेटा आ गई है। के की वैल्यू कितनी है, टू पॉइंट वन मीटर, तो टू पॉइंट वन का square multiply omega square. Omega कितना है, two pi N upon sixty होता है। ओमेगा की वैल्यू क्या होती है, two pi N upon sixty. Omega is equal to two pi N upon sixty होता है। एन की वैल्यू मुझे गिवन है, वहाँ से मैं ये वैल्यू पुट कर दूंगी। तो टू पाई की जगह लिखना है three point one four into N की वैल्यू कितनी है, सिक्सटीन हंड्रेड अपॉन सिक्सटी इसका स्क्वायर। इसको अगर मैं सॉल्व करती हूँ तो मेरे पास में वैल्यू किसकी आएगी, सी एस की आएगी। क्लियर। तो इसको हम सॉल्व करके बता देती हूँ, मैंने ऑलरेडी सॉल्व किया हुआ है, दिखा देती हूँ मैं आपको।
दिख रहा है आपको? अब यहाँ पर क्या किया है मैंने, two pi N upon sixty, two pi की वैल्यू कितनी है थ्री पॉइंट वन फोर और एन की वैल्यू क्या है सिक्सटीन हंड्रेड, तो मेरे पास डेटा आया। अपॉन सिक्सटी करोगे तो कुछ ये डेटा आएगा, उसका भी स्क्वायर करोगे तो ये डेटा आएगा, मतलब कि मेरे पास में ये वैल्यूज़ निकल के आ गई है। क्लियर? मतलब कि ओमेगा की वैल्यू, ओमेगा स्क्वायर निकाल लिया है। अब ओमेगा स्क्वायर को किससे मल्टीप्लाई करना है, two point one square multiply by fifty five, वो मैंने यहाँ पर किया है, तो वैल्यू कितनी आ गई है, इतनी वैल्यू यहाँ पर आ गई है। आगे क्या करना है, जो भी वैल्यू ये आई है डिवाइडेड बाय क्या करना है, टू थ्री ज़ीरो थ्री एट से नीचे से इसकी वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे, तो सॉल्व करने के बाद में ये वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी। कितनी वैल्यू आ रही है यहाँ पर, point zero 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 three three, ठीक है, इतना लिख देते हैं पॉइंट के बाद डिजिट। ये वैल्यू मेरे पास में आ रही है, मतलब सी एस कितना आया है, इतना मेरे पास में आया है। और अगर मैं इसको इस तरीके से भी शो कर सकती हूँ और थर्टी थ्री परसेंट, तो आप यहाँ तक भी करते हो तो आपका आंसर क्या होगा, करेक्ट है। इस तरीके से आपको एग्जाम में पूरा Numerical सॉल्व करना है एंड Step by स्टेप अगर आप काम करोगे तो आपके कहीं भी मार्क्स नहीं कटेंगे। I hope यहाँ तक सबको क्लियर होगा। अगर फिर भी कोई डाउट होता है कि कहाँ पर कुछ भी डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thanks for watching.